Good evening everyone and welcome to education for you 9 pm live class. दोस्तों आप सभी का बहुत स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन एक बार फिर से। आ, दोस्तों देखिए यहाँ पर अभी आप सभी जानते हैं कि बीपीएससी टी ट्री जो है एग्जामिनेशन 6 to 8 के लिए बहुत जल्द आने वाला है। यहाँ पर 2023 में ऐसी घोषणा की जा रही है कि लगभग अगर आप देखेंगे 75,000 वैकेंसी यहाँ पर देखने को मिलेगी। बीएड वाले को भी एक बड़ा चांस, एक बड़ा मौका यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। हालांकि एक बार आ, मुझे नोटिफिकेशन आ जाए और उसके बाद हम लोग स्टार्ट करेंगे। और देखिए यहाँ पे एक स्ट्रेटजी, एक प्लान को हम डिस्कस करेंगे आप लोगों के साथ, जहां आप लोग सेल्फ स्टडी किस तरीके से करेंगे, जहां आप लोग बिना कोचिंग के लगभग यहां पर 100 मार्क्स या इससे अबव मार्क्स आप लोग कैसे लेकर आ सकते हैं, तो या आप किस तरीके से एक बेहतर स्ट्रेटजी बनाकर एक सेल्फ स्टडी करके आप क्वालिफाई हो सकते हैं, तो उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो देखिए ये जो वैकेंसीज है बहुत जल्द आपको देखने को मिलने वाली है, पहली बात तो ये है, और इसकी तैयारी में आपको लग जाना चाहिए, क्योंकि देखिए इसकी तैयारी जो होती है बीपीएससी एग्जामिनेशन की उतनी भी आसान नहीं होती है कि भाई आप इसको 2-4 दिनों में कर लें या 10 दिनों में कर लें। अभी आपने देखा बीपीएससी एग्जामिनेशन कैसे और बहुत टफ होगा। जैसे कि आपको पता है कि भाई मैंने लिख तो दिया है कि 100, पर देखिए 100 या 110, देखिए 100 लाने के लिए या 110 लाने के लिए ना आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी बीपीएससी एग्जामिनेशन में, क्योंकि आप 80 भी ला पाए ना तो भी यहाँ पे बहुत बेहतर स्कोर माना जाएगा बीपीएससी एग्जामिनेशन में। पर मैं बात कर रहा हूँ 100 लाने की। तो देखिए अगर आपको 100 लाना है डेफिनेटली तो आपको क्या करना पड़ेगा वो मैं आपको आज एक प्लान, एक स्ट्रेटजी डिस्कस करूंगा आपके साथ। अगर उसको आप डेफिनेटली फॉलो करेंगे तो आपके बेहतर और अच्छे नंबर ही मिलेंगे। इसके बीच में अगर किसी का कोई सवाल हो तो डेफिनेटली आप लोग कर सकते हैं। देखिए ये जो वैकेंसी रहने वाली है ये 6 to 8 के लिए रहने वाली है, यानी 6 to 8 के लिए अभी आपको पता है कि बीपीएससी ने बिहार में अभी वैकेंसीज नहीं आई थी, तो 6 to 8 के लिए वैकेंसी रहेगी। इसका Syllabus क्या होगा, Exam pattern क्या होगा, इसके विषय में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। देखिए जब Syllabus के बारे में बात करेंगे या Exam pattern के बारे में बात करेंगे तो देखिए Syllabus बीपीएससी देता नहीं है। आपको भी पता है कि बीपीएससी ऑफिशियली Syllabus नहीं देगा, पर जो मैं Syllabus बता रहा हूं वही आने वाला है, ये ध्यान रखिएगा, और इसकी 100% गारंटी है। देखिए Self study plan अगर हम लोग देखें तो देखिए बीपीएससी एग्जामिनेशन जो है ये आपको होने वाला है 120 मार्क्स का। कितने का होने वाला है? 120 मार्क्स का होगा, जिसमें से आप अगर देखेंगे 80 सब्जेक्ट, 80 मार्क्स जो होंगे वो आपके सब्जेक्ट के होंगे। अब देखिए इसमें जो भी आपका सब्जेक्ट होगा ना उसके आपको अस्सी, 80 नंबर के प्रश्न पूछे जाएंगे। आ, जैसे मान लेते हैं कोई बच्चा Social science का है तो भाई Social science के 80 नंबर के प्रश्न इसमें आपके आएंगे। कोई बच्चा अगर आप देखेंगे यहाँ पर साइंस का है तो यहाँ अगर आप देखेंगे तो साइंस के क्वेश्चन आपको 80 नंबर के पूछे जाएंगे। अब देखिए यहाँ पे बचे हुए 40 नंबर में आपको क्या पूछा जाने वाला है, तो देखिए बचे हुए 40 नंबर में अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको करंट अफेयर्स आएगा, जनरल अवेयरनेस आएगी, यहाँ पे अगर आप देखेंगे क्वांटिटिव एप्टीट्यूड जो होता है वो आएगा, रीजनिंग आने वाली है, हिंदी आने वाली है, इंग्लिश लैंग्वेजेस आने वाली है। तो ये इतना आपको यहाँ 40 नंबर में देखने को मिलेगा। तो इस तरीके से अगर आप इसे कंबाइन करते हैं तो टोटल 120 मार्क्स आपके हो जाते हैं। कितने हो जाते हैं? 120 नंबर हो जाते हैं। 120 मार्क्स आपके यहाँ पर हो जाते हैं। ये बहुत ज़्यादा क्लियर है आपको। अब देखिए यहाँ पर ये 40 नंबर को अभी तो हम रहने देते हैं, अंत में हम बताएंगे कैसे करना। हम ये बताते हैं कि 80 नंबर की आपकी तैयारी कैसे होगी। आ, जैसा कि आप में से बहुत सारे लोगों ने बीपीएससी का एग्जामिनेशन दिया होगा, आपने देखा होगा कि यार बीपीएससी का एग्जामिनेशन कितना टफ आ रहा है। आ, इसमें बहुत ज़्यादा डीप स्टडी की ज़रूरत है, बहुत ज़्यादा गहराई में जाके पढ़ने की आवश्यकता है, क्योंकि जब भी आपके अच्छे नंबर आ पाएंगे। अगर आप ये कहें कि हवा हवाई में हमको थोड़े बहुत एमसीक्यूज पढ़ लेते हैं और हमारा सिलेक्शन हो जाएगा, तो दैट इज़ नॉट पॉसिबल, क्योंकि बीपीएससी है और उसमें इस एग्जाम को क्रैक करना है तो आपको डीप में जाके पढ़ना होगा। अब देखिए पढ़ने के लिए आपको क्या करना होगा। देखिए आपको यहाँ पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट काम करना है कि अगर जैसे आप Social science के स्टूडेंट्स हैं तो आपको क्या क्या आने वाला है बता दूं। देखिए मेनली आपको भूगोल आएगा, कंप्लीट इतिहास आएगा और राजनीतिक शास्त्र आएगा। इसमें कुछ क्वेश्चन अर्थशास्त्र के भी हो सकते हैं, समाजशास्त्र के भी हो सकते हैं और मनोविज्ञान के भी हो सकते हैं। तो ये पूरा Syllabus मैंने आपको बताया है। Social science वाले बच्चों को मेनली फोकस करना है भूगोल में, इतिहास में, राजनीतिक में, समाजशास्त्र में और थोड़ा बहुत मनोविज्ञान में। आ, तो ये उनका Syllabus है। और देखिए ये कहाँ से प्रिपेयर होगा, जैसे कि हम बात करें कि जो साइंस वाले बच्चे हैं तो वो भी यहाँ पर कहीं ना कहीं फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स और कंप्यूटर इतना आपको नॉलेज होना चाहिए। तो साइंस वाले बच्चों के लिए डेफिनेटली ये Syllabus रहेगा। इसके लिए आपको क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए आपको ना यहाँ पर सबसे पहले एनसीईआरटी लेना है, क्योंकि देखिए आपको पता है कि जो आपका बीपीएससी है वो भी कहता है कि पेपर एनसीईआरटी से बनेगा और आपके अन्य लोग भी यही कहते हैं कि पेपर जो आपका होगा वो डेफिनेटली एनसीईआरटी से बनेगा। तो देखिए जो एनसीईआरटी होती है वो उसे उठाना है आपको क्लास सिक्स की, उठाना है क्लास सेवन्थ की, उठाना है क्लास एट्थ की, उठाना है क्लास नाइन्थ की और उठाना है क्लास टेंथ की। पहले आपको ये एनसीईआरटीज लेनी है और ये जो एनसीईआरटीज होती है ना, इन एनसीईआरटीज को आपको क्या करना है, बिल्कुल घोल के पी लेना है। अब इसमें एनसीईआरटी कौन सी होगी, इसमें साइंस वाले बच्चे साइंस की एनसीईआरटी करेंगे, मैथ्स वाले बच्चे मैथ्स की एनसीईआरटी करेंगे और Social science वाले बच्चे Social science की एनसीईआरटी पढ़ेंगे। अब Social science की एनसीईआरटी पढ़ना इतना भी आसान नहीं है, तो कोई बच्चे अगर पढ़ना चाहते हैं तो इसका पूरा नोट्स उपलब्ध है आ, हमारे ऐप पर। अगर आप जाएंगे educationforyou ऐप पर तो एनसीईआरटी नोट्स मिलेगा, सिक्स टू टेंथ क्लास का मिलेगा और मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज़ का मिलेगा। अगर आप लेना चाहें तो डेफिनेटली ले सकते हैं, आ, हमारे ऐप को विजिट कर सकते हैं educationforyou, और वहां से आप लोग इसको ले सकते हैं। तो ऐप को जरूर एक बार विजिट करिएगा educationforyou प्ले स्टोर में सर्च करके। देखिए अब हम आगे बात करते हैं, अगर आप ये नोट्स नहीं लेना चाहते हैं और आप कैसे सेल्फ स्टडी करेंगे। देखिए आपको जाना है गूगल में, और गूगल में जाने के बाद आपको सिक्स क्लास की एनसीईआरटी डाउनलोड करनी है या आपको कोई एनसीईआरटी का ऐप डाउनलोड करना है आपके प्ले स्टोर से, और वहाँ से आपको एनसीईआरटी पढ़नी स्टार्ट करनी है। जैसे Social science का बच्चा एनसीईआरटी पढ़ रहा है तो वो पहले हिस्ट्री, ज्योग्राफी और सिविक्स तीन पार्ट पे होती है। तो जैसे आप हिस्ट्री पढ़ रहे हो तो देखिए हिस्ट्री पढ़ने का सही तरीका बता रहा हूँ। पहले आप हिस्ट्री को पढ़ेंगे, जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपको लगेंगे वो एक कॉपी में आप लिखेंगे लगातार इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को, और इसके बाद आप जो लास्ट की एक्सरसाइज होती है ना, जिसमें आपको क्वेश्चन और आंसर दिए हुए होते हैं, उसको आपको सॉल्व करना है। तो इस तरीके से हम पूरी एनसीईआरटी कंप्लीट करने वाले हैं। देखिए वन बाय वन अगर आप देखेंगे तो पहले आप क्या कर रहे हैं, चैप्टर्स को पढ़ रहे हैं, चैप्टर के इंपॉर्टेंट पॉइंट्स कॉपी में बना रहे हैं, देन उसके पीछे जो एक्सरसाइज दी हुई है उन एक्सरसाइज को आप सॉल्व कर रहे हो, उन एक्सरसाइज का सॉल्यूशन भी आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा। अगर आप इतना करते हो तो डेफिनेटली मैं कहूंगा कि यार आपको फिर कोई रोक नहीं सकता है एग्जामिनेशन को क्रैक करने में। बीपीएससी के जो 80 मार्क्स हैं, इस 80 मार्क्स से आपको ऑब्टेन करना पैंसठ से 70 आप इजीली ला पाएंगे अगर आप केवल एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं तो, क्योंकि मैक्सिमम चांसेस है कि एनसीईआरटी से क्वेश्चन उठते हैं, जाके डीप उठते हैं। आपको लगता है कि बहुत ज्यादा हार्ड है, वो इसलिए लगता है क्योंकि आप डीप स्टडी नहीं कर रहे हैं। ये ध्यान रखिएगा। अगर मेरी बात आपको थोड़ा सा भी डाउटफुल लग रही है तो अभी का पेपर उठाना बीपीएससी का, एनसीईआरटी में जाना और देखना कितने क्वेश्चन वहां से बने हुए हैं। हालांकि देखिए यही क्रम आप साइंस एट नाइन टेंथ ये सभी बच्चे दोहराएंगे। जब ये आप कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको इलेवेंथ और ट्वेल्थ की एनसीईआरटी भी पढ़नी है। अगर आप ये पढ़ लेते हैं तो मैं कहता हूँ यार ये रामबाण हो चुका है, अब आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है। ना तो आपका एक रुपये खर्च हुआ और ना ही तो आपको कहीं जाना कि जाने की जरूरत है, केवल आपको मेहनत करने की जरूरत है। देखिए इसमें अगर आप देखेंगे तो मेहनत बहुत ज्यादा है, स्ट्रगल बहुत ज्यादा होगा। अब जो मैंने कह दिया इतना आसान नहीं है ये कि आप सिक्स क्लास का चैप्टर पढ़ रहे हैं, कॉपी में नोट्स बना रहे हैं जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, उसके बाद एक्सरसाइज सॉल्व कर रहे हैं, तो that's a very difficult task. इसको करने में आपको समय की भी आवश्यकता होगी, नॉलेज भी लगेगा, हमें रिवाइज भी करना होगा, तब हम इसमें एक होल्ड, एक पकड़ बना पाएंगे। पर यही हमारा बेस है, यही हमारा फंडामेंटल है और यहीं से हमारी नींव रखी जाएगी और यहीं से हम लोग तैयार होते हैं बीपीएससी के एग्जामिनेशन के लिए। और यहाँ से बाहर देने का कोई चांस ही नहीं है क्वेश्चन में, आपको बता दूं। तो ये 80 नंबर की जो स्ट्रेटजी है, कमाल की स्ट्रेटजी है और इसे आपको 100% फॉलो करना चाहिए अगर आप बीपीएससी के एग्जाम को क्रैक करना चाहते हैं तो। अदरवाइज आप समझदार हैं, अगर आप बीपीएससी के एग्जाम को क्रैक नहीं करना चाहते हैं तो फिर भाई आपको भी पता है कि डेफिनेटली आप इतनी मेहनत नहीं करेंगे तो कुछ बच्चा सोचता है कि चलो मैं जाकर इतनी मेहनत क्यों करूं, 1000 का एक कोर्स ले लेता हूं और 1000 का एक कोर्स लेकर मैं पढ़ लूंगा, या मैं 1500 का 1800 का कोर्स ले लेता हूं, वहां से पढ़ लेता हूं और मैं क्रैक हो जाऊंगा। तो ऐसा देखिए ये उतना संभव नहीं हो पाता, क्योंकि जब तक आप लोग सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे ना तब तक कुछ चीज़ अचीव नहीं कर पाएंगे। जब तक आप क्या नहीं करेंगे, सेल्फ स्टडी नहीं करेंगे ना, तो आप अचीव नहीं कर पाएंगे, इस बात को आप मानकर चलिए। तो देखिए सेल्फ असेसमेंट बहुत जरूरी है, खुद से पढ़ना, खुद से नोट बनाना, फिर खुद खुद का असेसमेंट लेना, तो इससे क्या होता है, चीज़ें आपको ज़्यादा याद होती हैं। ये एक फैक्ट भी है, एक लॉजिक भी है, तो डेफिनेटली आप इस लॉजिक को, इस फैक्ट को जरूर फॉलो करें। बात करते हैं अगले 40 नंबर की, इसके बाद मैं आपके कमेंट्स लूंगा, अभी आप कमेंट्स ना करें। देखिए जो आपके 40 नंबर बन रहे हैं, एक सौ बीस, एक सौ बीस का पेपर है, मैंने बता दिया 80 आपके सब्जेक्ट से बन रहे हैं, और ये 40 नंबर कैसे बन रहे हैं। देखिए 40 नंबर के लिए आपको क्या करना है ये भी मैं आपको बताना चाहूंगा सभी बच्चों को। चालीस नंबर लेने के लिए सबसे पहले आपको एक काम करना है कि भाई यहाँ पे आ, जो आ, आपको सिक्स, सिक्स्थ मंथ का आपको करंट अफेयर्स पढ़ना है। अब देखिए या तो सिक्स मंथ का कोई करंट अफेयर्स आप पढ़ लें, कोई बुक ले लें आप लोग, या तो कुछ ऐसे आपके पास एसएससी की बुक हो, इंटरनेट के माध्यम से आप लोग पढ़ सकते हैं, या यूट्यूब में कोई करंट अफेयर्स का जो चैनल है वो जाकर आप देखें, और उनके छः महीने के रोजाना का एक वीडियो आता है, वो रोजा, रोजाना वाला एक वीडियो आप देखें छः महीने का। सिक्स मंथ का एक वीडियोस आप रोज देखें, ये ध्यान रखिएगा, सिक्स मंथ का एक वीडियो आप रोज देखें। ये एक आप इस तरीके से अगर लगातार करते रहेंगे तो यहाँ पर सिक्स मंथ का आपका करंट अफेयर्स भी कंप्लीट हो जाएगा। जैसे कि एक वीडियो का लेंथ होता है दस मिनट का, जो करंट अफेयर्स वाले वीडियो होते हैं दस मिनट का होता है, किसी का पंद्रह मिनट का होता है। तो ये रोज एक वीडियोस आपको देखना है, पिछले सिक्स मंथ के उन क्वेश्चनों को नोट करना है कॉपी में, तो आपका करंट अफेयर्स यहाँ से तैयार हो जाएगा। साथ ही साथ में देखिए हिंदी और इंग्लिश की एक बेसिक ग्रामर आपको आनी चाहिए। जैसे हिंदी में अगर आप देखेंगे अलंकार आना चाहिए, आपको संधि आनी चाहिए, प्रत्यय उपसर्ग आने चाहिए, है ना। तो ये चीजें आपको बेसिकली आती होगी और आपको अनसीन पेसेज सॉल्व करते आना चाहिए। ये हिंदी और इंग्लिश का है। अब इसके बाद अगर आप आएंगे तो जैसे कि आपको रीजनिंग, देखिए रीजनिंग किसी भी टॉपिक को उठा सकते हैं, जैसे एसएससी का कोई है या किसी आपने कांस्टेबल का एग्जामिनेशन दिया है या कोई भी एसएससी का एग्जामिनेशन फाइट किया है, कोई रीजनिंग की बुक आपके पास पड़ी है, तो डेफिनेटली उससे आप कुछ रीजनिंग सीख सकते हैं। मेन मेन टॉपिक ही आते हैं, बहुत कुछ रीजनिंग में आता नहीं है। मैथमेटिक्स में भी कुछ इस तरीके से ही अगर आपके पास कोई बुक हो एसएससी की या एनसीईआरटी से भी आप मैथ सीख सकते हैं। जनरल अवेयरनेस में आपका जीके आ जाता है, जीएस आ जाता है, तो यहाँ कहीं ना कहीं अगर जब आप एनसीईआरटी पढ़ोगे तो ये ऑटोमेटिकली जनरल अवेयरनेस आपका तैयार हो जाएगा। तो ये चीजें आप अगर प्लान करके चलेंगे तो मैं कहता हूं कि भैया 120 नंबर का जो पेपर होगा हर बच्चा 80 से 100 के बीच में होगा, ये याद करिएगा। और आपके सिलेक्शन के लिए अगर आप देखेंगे तो 80 नंबर आपके लिए पर्याप्त होंगे, है ना, सफिशियंट होंगे। तो ये सिक्स टू एट की वैकेंसीज आपको एक तो बहुत जल्द देखने को मिलेगी, और अगर दूसरे नंबर में आप बात करेंगे यहाँ पर तो डेफिनेटली आपको इसका फायदा होगा, इसका लाभ मिलेगा। किसी का कोई सवाल हो तो आप मुझसे आप सवाल दे सकते हैं, मैं आपके सवाल लूंगा। सर नौ से बारह चालीस नंबर के लिए कैसे तैयारी करें? देखिए ये जो वीडियोस है ये नौ से बारह के लिए नहीं है, ये 6 to 8 के लिए है। जो अभी वैकेंसी अपकमिंग है वो उसके लिए है ये। हालांकि CTET अदर फीमेल को कितने मार्क्स चाहिए? देखिए यहाँ पे CTET में अगर अदर फीमेल भी है तो डेफिनेटली उनको 90 नंबर ही अभी तक CTET की तरफ लगते हैं। पर CTET ये कहता है कि अगर आपका स्टेट, आपका अगर जो स्टेट है, अगर स्टेट आपको यहाँ कहीं ना कहीं आ, कम नंबरों में क्वालिफाई कर रहा है तो हमारा CTET भी वहाँ पे उतने ही नंबर में क्वालिफाई करेगा जितना आपका स्टेट कर रहा है। तो स्टेट के ऊपर डिपेंड करता है कि वो फीमेल को कितने नंबर के लिए दे रहा है। वो 90 कहेगा तो 90 देना होगा, अगर वो कहेगा 75 तो 75 कह, कहना होगा। तो आप किस स्टेट की वैकेंसी दे रहे हैं उस स्टेट का पासिंग मार्क्स देखिए जनरल कैटेगरीज वाले के लिए, तो अब आपको समझ में आ जाएगा कि आपको कितने नंबर लगेंगे। चलिए किसी का और कोई सवाल हो तो आप मुझसे बता सकते हैं, क्योंकि अभी मैं आपके साथ लाइव ही हूँ डेफिनेटली और आपके सवाल ले रहा हूँ। हिंदी के टीचर 6 to 8 के लिए क्या पढ़ें? देखिए सीमा कुमारी जी 6 to 8 के लिए आप डायरेक्टली हिंदी से अप्लाई कर रहे हैं कि ये कहना चाह रही हैं आप? देखिए हिंदी से आपको अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपको लिटरेचर पढ़नी चाहिए, लिटरेचर के साथ ग्रामर पढ़नी चाहिए। ग्रामर के बाद अगर आप देखेंगे अनसीन पैसेज पढ़नी चाहिए। अगर आपको एनसीईआरटी को भी आप फॉलो कर सकते हैं हिंदी के लिए भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। बच्चों की जो हिंदी की है 6 to 12 की वो आप फॉलो कर सकते हैं। आप पूछिए कोई भी अगर आपका यहाँ पे हो तो। आ, सर मेरा हिंदी ऑनर्स है तो इसके बारे में बताइए। देखिए अभी उसके बारे में बता दिए हैं। सर CTET अपेयरिंग दिसंबर वाला को बीपीएससी में एग्ज़ाम लेगा। देखिए यहाँ पे उन्होंने कहा तो था कि जिन बच्चों का अपेयरिंग है उनको लिया जाएगा, पर CTET जो क्वालिफाइड होंगे उनको ही यहाँ पे मौका देने की बात हुई थी। तो आप भी जानते हैं कि बीपीएससी का थोड़ा सा गोलमाल रहता है, तो उसके बारे में उतनी कमिटमेंट अभी हम लोग कर नहीं सकते हैं। चलिए जल्दी से कोई और किसी का प्रश्न हो सवाल हो तो वो you can ask me and उसके बाद हम लोग सेशन को फिनिश करेंगे। देखिए एक सिंपल सा लॉजिक है कि बिना सेवा के मेवा नहीं मिलेगा, तो ये लॉजिक यहाँ पे फॉलो होता है कि डेफिनेटली आपको मेहनत तो करनी पड़ेगी। अगर आप सोचो कि मैं किसी कोचिंग को किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर लूँ और मैं सेल्फ स्टडी ना करूँ तो डेफिनेटली आप मानकर चलिए कि आपका एग्जाम क्रैक नहीं होगा। ये भ्रम में आप रह रहे हैं कि एग्जाम क्रैक होगा। अभी आप देख रहे हैं CTET का रिजल्ट जब आया तो कितने सारे बच्चे फेल हुए हैं। उसका कारण यही है ना कि सेल्फ स्टडी में ध्यान नहीं दिया उन्होंने, है ना। यहाँ पे एक बड़ा लेवल देख रहे हैं आप CTET में बच्चों का फेल है। अगर अगर आपको बीपीएससी का एग्जाम रियली क्रैक करना है तो आपको रियल में मेहनत करनी पड़ेगी, आज से ही करनी पड़ेगी, अभी से करनी पड़ेगी और एनसीईआरटी का एक नॉलेज आपको गेन करना होगा, तभी आप आगे बढ़ पाएंगे और तभी आप सक्सेस हो पाएंगे। किसी का कोई सवाल?
सर मेरा एस्टेट में इस बार 106 नंबर आया, आया था। आ, ये कह रहे हैं भैया एस्टेट में इनका किसी का 106 आया है तो अच्छे नंबर है, that's a very good. Shikha Kumari कह रही है सर प्लीज़ ओएमआर में मेरा एक सब्जेक्ट सेलेक्ट है, आ, दो नहीं तो क्या होगा? देखिए ये चीज़ें तो नहीं है। आ, सर लूसेंट बुक पढ़ सकते हूँ क्या बीपीएससी की Social science के लिए? देखिए खुशबू सिंह जी लूसेंट बुक आप पढ़ तो सकते हैं, बट आप एनसीईआरटी क्यों नहीं पढ़ना चाहते, आप मुझे ही बताइए। लूसेंट में वन टू वन पॉइंट दिए होंगे जिन्हें आपको याद करना बहुत मुश्किल हो जाएगा, ठीक है। जब एनसीईआर, देखिए क्या होता है, बच्चा कहाँ फेल होता है मैं आपको बता रहा हूँ, क्यों बीपीएससी का एग्जाम क्रैक नहीं होता इसके बारे में भी मैं आपको दो मिनट बताना चाहूंगा। देखिए क्या होता है, आप ना वन लाइनर पढ़ते हो, जब आप वन लाइनर पढ़ते हो ना तो याद करना बहुत मुश्किल हो जाता है। जैसे आप पढ़ रहे हो यहाँ पे सपोज करिए महात्मा गांधी की दांडी यात्रा के विषय में, आप पढ़ोगे कि दांडी यात्रा कहाँ चालू थी, साबरमती आश्रम से। आप फिर पढ़ोगे कि कब हुई थी, तो आप कह रहे हो कि भाई 1930 में हुआ था। कोई कह रहा है भाई कहाँ पे कहाँ तक जाना दांडी यात्रा तक, कोई कह रहा है भाई ये अठहत्तर दिन तक चली थी, इनके साथ कितने लोग थे, सतहत्तर लोग थे। तो इस तरीके से जब आप पढ़ोगे ना वन लाइनर तो आपको याद करना it is most difficult, because अब आप भूल सकते हो। पर अगर आप ये दांडी यात्रा को समझें पूरा, अगर कहाँ से दांडी यात्रा चालू हुई थी एक पैराग्राफ के रूप में इसे समझें और इस थ्योरी को आप पढ़ें तो वन लाइनर से ज्यादा बेहतर है आपकी थ्योरी पढ़नी, इसलिए मैं आपको एनसीईआरटी प्रेफर कर रहा हूं, क्योंकि ये वन लाइनर कुछ कुछ तो याद रहेंगे पर 90% चांसेस है कि आप इसे भूल जाओ, और लूसेंट वन लाइनर जैसा होता है तो वहां एक दिक्कत बन सकती है, ये ध्यान रखिएगा। तो आप कोई भी ऐसी पुस्तक ना पढ़ें जिसमें आपको केवल वन लाइनर दिया और आप उसे बिल्कुल पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, पढ़े जा रहे हैं, तो ऐसे में ना आपको उसे मेमोराइज करने में बहुत दिक्कत होगी। पर अगर आप महात्मा गांधी के पूरे चरित्र को पढ़ रहे हैं कि क्या क्या उन्होंने किया हुआ है, तो वो चीजें आपको ज्यादा याद रहने वाली है, ये ध्यान रखिएगा। तो ये दोनों डिफरेंस हैं जो मैं आपको बता रहा हूं पढ़ने के। यहाँ पे अगर वन लाइनर जो बच्चा पढ़ेगा एग्जाम में जाके फंस जाएगा कि भाई 1930 था, 1932 था, 1931 था, इसमें जाकर वो झोलमाल हो जाएगा, क्योंकि आप एक बार पढ़ोगे, दूसरी बार दूसरा आंदोलन पढ़ोगे, तीसरा पढ़ोगे, तो डेफिनेटली दिक्कत बन सकती है वन लाइनर में। और किसी का कोई सवाल है? देखिए रूबी कुमारी जी, बीपीएससी के लिए अभी कोई ऐसा खास बुक बनकर आया नहीं है, क्योंकि मैं आपको बताऊं जितनी भी बुक थी अगर आप उठाकर देखिए तो बीपीएससी से उसमें से कुछ भी क्वेश्चन नहीं आया है। आप पूरी बुक अभी छान लीजिए। एक तरीका मैं आपको बताता हूं बुक को आ, सही या गलत देखने का। आप जैसे कोई बुक खरीदी बीपीएससी की और बीपीएससी का एक पेपर उठाइए अभी जो हुआ है, ठीक है, और उसमें मिलाइए कि अभी उसमें से कितने क्वेश्चन आए हैं, और आप मुझे वो कमेंट करिएगा कितने क्वेश्चन आए हैं।
भाई कुछ कुछ बुक का तो ये हाल है कि उसमें से दो तीन क्वेश्चन भी नहीं आए हैं, ये मैं आपको बता दूं बीपीएससी का। इसका कारण ये है कि बीपीएससी ने एकदम से अनाउंसमेंट दी और इन्होंने क्या किया, पुराना कंटेंट डालकर बीपीएससी का लोगो चढ़ाकर आपको धड़ल्ले से प्रिंट करके दे दिया है और आपने मार्केट से वो पुस्तक भी ली है, उससे पढ़ा भी है और काफ़ी बच्चों का उस वजह से एग्जाम क्रैक भी नहीं हुआ है। ये चीज़ें भी हैं। तो ऐसा कितने बच्चों के साथ हुआ है, कमेंट बॉक्स में आप लिखकर मुझे बताएंगे ऐसा कितने बच्चों के साथ हुआ है। चलिए तो फिलहाल आज के लिए इतने ही रखेंगे। जुड़ने के लिए आप लोगों को धन्यवाद। कोई जब सवाल हो तो डेफिनेटली आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हम लोग यहाँ पर आपसे अगले सेशन में मिलते हैं कल रात नौ बजे, जहाँ पर हम लोग जानेंगे कि CTET को आप किस तरीके से क्रैक कर सकते हैं और कैसे बेहतर मार्क्स ला सकते हैं CTET में। तो जुड़ने के लिए धन्यवाद आप लोगों का। Thank you so much everyone to watching this video. Video को लाइक करें, शेयर करें और सपोर्ट करें। मुलाकात करते हैं।